मीठे पानी की जो सबसे बड़ी प्रमुख झील है उसका नाम है जयसमंद झील। कौन सी दोस्तों? जयसमंद झील। दोस्तों इस झील को डेबर झील भी कहा जाता है। क्या दोस्तों? डेबर, डेबर झील भी इसको कहा जाता है। ठीक है, ये कहाँ पे? सलूम्बर। अगर आपको सलूम्बर दे देता है तो सलूम्बर करेक्ट करना है आंसर, अगर अदरवाइज अगर सलूम्बर ना देके अगर udaypur भी दे देता है तो भी आपको टिक कर देना है udaypur पे दोस्तों। निर्माण इसका किसने किया था? तो निर्माण दोस्तों इसका महाराजा जय सिंह जी ने। कब? महाराजा जय सिंह जी ने सोलह सौ पचासी ईस्वी से सोलह सौ इक्यानवे ईस्वी के बीच में इसने निर्माण किया था दोस्तों। यह राजस्थान के अंदर, अगर मैं बात करूं राजस्थान में मीठे पानी की सबसे बड़ी कृत्रिम झील है दोस्तों। कौन सी सबसे बड़ी, कौन सी मीठे पानी की सबसे बड़ी कृत्रिम झील है? Artificial lake, man made lake भी बोल सकते हैं इसको दोस्तों। ठीक है, ये दोस्तों गोमती नदी के पानी को, ये देखो गोमती नदी का जो पानी है, नदी का पानी जब आ रहा है तो इसको रोक करके इसका निर्माण किया गया है दोस्तों, इसको रोक करके निर्माण किया गया है। ठीक है, गोमती नदी के अलावा दोस्तों इसमें झावर और बागर नदी का भी, कौन सा? झावर, याद रखिएगा आप। गोमती नदी के अलावा दोस्तों अगर किस नदी का पानी आता है? बागर नदी का पानी भी आता है। किस किस का? झावर और बागर, इन दो नदियों का पानी भी इसके अंदर आता है। पानी कहां से आता है? तो दोस्तों पानी जो है इन तीनों नदियों का, गोमती का, झावर का और बागर का, इनका पानी आता है ढेबर दर्रे से। कहां से आता है? ढेबर दर्रे से पानी आता है, इसीलिए इस झील का नाम भी ढेबर झील है दोस्तों, ढेबर झील भी इसको कहा जाता है दोस्तों। इस झील के अंदर मुख्यतः सात टापू है। कितने? सात टापू है दोस्तों, सात टापू है। इन टापुओं पर क्या है? मीणा जनजाति निवास करती है। सात टापू है, मीणा जनजाति निवास करती है। सबसे बड़े टापू को दोस्तों क्या कहा जाता है? बाबा भांगड़, बाबा भांगड़ का टापू, बाबा भांगड़ का टापू। और सबसे छोटे को दोस्तों, छोटा है तो सबसे प्यारा ही रहेगा, तो छोटे टापू को प्यारी टापू भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? प्यारी टापू भी कहा जाता है। ठीक है, इस जो झील है उससे दो नदियां नहरें निकाली हुई है, छोटी छोटी नहरें, भाट और श्यामपुर नहरें। भाट और श्यामपुर नहरें दोस्तों कब? उन्नीस सौ पचास में निकाली हैं। भाट और श्यामपुर नहरें उन्नीस सौ पचास में निकाली हैं दोस्तों। दोस्तों एक और फैक्ट इसके बारे में याद रखना है कि इस झील के अंदर, इस झील के अंदर सर्वाधिक जैव विविधता है, सर्वाधिक जैव विविधता है। तो जहां पे जैव विविधता ज़्यादा है वहां पे जो जलचर हैं वो भी ज़्यादा होंगे दोस्तों, मतलब जल में रहने वाले प्राणी। इसीलिए दोस्तों इसको क्या कहा जाता है? जलचरों की बस्ती भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? जलचरों की बस्ती भी इसी झील को कहा जाता है। जलचरों की बस्ती या ढेबर झील इसको कहा जाता है। अगर एक और फैक्ट मैं बताऊं दोस्तों, मैंने हमने पहले ही बताया था कि राजस्थान की सबसे बड़ी कृत्रिम झील है। तो अगर मैं बात करूं भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी की कृत्रिम झील कौन सी है, तो वो है दोस्तों गोविंद सागर, गोविंद सागर झील, भाखड़ा नांगल डैम हिमाचल में बनी हुई है।